तो इस वेल्कम बैक वन्स अगें स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मैस दुनिया में तो हमने प्रीवेस ड्यूडियो में साथ क्वेशन कंपीड कर लिए तो आज जो नई वीडियो आपके सामने लेकर आया है लास सेवन्थ में एक्साइब 3.2 हम यहां पर सुरू करने जाते हैं तो इससे प्रीवेस वीडियो हमने है 3.1 वहां पर जितने भी आपकी क्वेशन्स थे सारे क्से किस से लेए थे मीन से रिल्टेट है मीन का हम नहीं वहां पर बेसिक पड़ाता है इस तरीके से डिवन डेटा का आप मीन कल्कुलेट करते हैं यहां आज जो आप एक्साइट 3.2 करने जा रहे हैं इस एक्साइट 3.2 में हम एक नई चीज़ सिखेंगे कुछ क्या मीन के भी मिलेंगे और आपको यह अबर मीडियन और मोड के बारे में भी कुछ जानकरी भी जाएगे कि हम मेडियन और मोड वैसे कल्कुलीट करते हैं और शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास तो पहला पर्शन आपका एक्साइट 3.2 से क्या है दिए यह आपके सामने कुछ डेटा दिया हुआ है कुछ टेस्ट में कुछ बच्चों की मांक्स का डेटा आपके सामने दिया कि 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 बच्चे के 19 है इसी के 23 है कि 20 इस तरीके से सारे नंबर का डेटा आपके सामने दिया हुआ है और आपको क्या क्या करना है क्या नहीं आपको दूस्ट आ रही है यह नहीं आने है सबसे पहले आपको इन कोईसेंस के लिए जैसे मीन में अभी तक हमारी पार जो क्वेस्टेंस था हम सीधा क्या करते थे सारे नंबर को सम करते थे और टोटल नंबर से डिवाइड करते थे उसे हमारी वैल्यू केल्कुलेट हो जाते हैं यहाँ पर मेडियन और मोर्ड करने के इस्पेसिली अगर मैं आपसे कहूं तो मीडियन केल्कुलेट करने के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है पहले आपको इस टेक क्या है जो भी नंबर्स आपके सामने जो भी डेटा आपके सामने दिया होगा तो यह कुईस्टिन किसी भी फॉर्म में दे स इससे बड़ी लिखिए फिर उससे बड़ी लिखिए इस तरीके से आप उनको अर्रेंज कर लीजिए इससे बोला जाता है असेंडिक और यह जितना भी डेटा हमारे पास गिवन है और यह कंबसरी है आपको करना पड़ेगा अगर आप ऐसा नहीं करते हैं यह जल्की से लाकि आपके सामेर रखर रहे हैं आप सभी बच्चों को असेंडिक और को समझ में आता हो गए यह सारे जो नंबर मेरे पास हैं यह नंबर को मैंने लगाया है असेंडिक और के ने ठीक है तो यह सबसे पहले 5,9,10,12,15,16 इस तरीके से नंबर मैंने लगा दिया है असेंड आपको यह definition से easily क्या हो जाए इन questions का solution करना आ जाए तो mode हमारे पास क्या होता है mode is the value of variable which occurs most most frequently आपने इन numbers में अगर definition समझ में नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं आप easily यहाँ पर mode calculate कर सकते हैं आपने इन numbers में check करना है इन numbers में check करना है कि कौन सा ऐसा number है जो सबसे ज़्यादा बार repeat हो रहा है सबसे ज़्यादा बार कौन सा number आ रहा है देखिए चेक करिए यहाँ पर अगर देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा में आपको बहुत यह लगा होगा इस तरीके से हम मोड कल्कुलिट करते हैं में अब आते हैं मीडियन के लिए बच्टो आपको एक काम और करना है मीडियन के लिए सबसे पहले इनको आप काउंट कर दीजे कितना है इन चीज़ों तो ध्यान से करिएगा इस जिदने भी आपने यह जो असेंडी ओर लगाया है यहाँ पर यहाँ पर तोटल नंबर और स्टुडेंट्स है और टोटल नंबर इस्टुडेंट्स यहाँ पर है उनको काउंट कर दीजेगा ताकि कोई भी नंबर आपका मिस्ट ना हो कि अब हमको निकालना है कि मीडियन में इस होता है दो वैल्यू ऑफ दा मिडिल मोस्ट ऑप्जर्वेशन इस कॉर्ण मीडियन जो सबसे मिडिल में जो आपका ऑपचर्वेशन होगा इन नंबर स्कें मीडियों मैं जो नमबर होगा वतामेडियन होगा clicking तो आप मिडिल का नंबर मिडिल वाला उप्जरवसन कैसे पता चलेगा उसके लिए आपको इनको काउंट करना है तो काउंट करेंगे कैसा नंबर है और आप सबको पता होगा कि 15 आप आरे पास और नंबर से आपको चेक करना है कि मिडिल टम कौन सा होगा तो मिडिल टम कल्कुलेट करने के आपने क्या करना है इस एन प्लस वन को डिवाइड करना है तो से इस एन में वन प्लस करना है दन उसको टू से डिवाइड करना है और उस नंबर के टर्म को चेक करना है जो इसको सौल्ट करके आएगा तो उस नंबर को जो आपने नमबर आएगा देखा हम बताता हूं अभी आपको कि एंड के वेलिए अगर हमारी पास 15 आगी तरस वन आगी अपॉंड टू तरस वन आगी अपॉंड टू तरहेगा 16th अपॉंड टू तरहेगा 8 जिन आपका आंसर 8 नहीं है ध्यान रखेगा बहुत बच्चें अब टूमिस्टेक करते हैं आपका आंसर 8 नहीं है में इसके एत लिखाओ नहीं है वह आपका अंसर होगा, वह आपका क्या हैगा, तो चेक करेंगे, देखिए, यह आपका 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 नमबर का अब्जेर्शन मेंजे क्या मिला, 20, यह 20 होगा आपका मीदियन, ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे बच्चें यहां पर मिस्टेक करते हैं, इसे सीधा हैं, हमपर 16 अपर 2 करके 8 अपना अंसर लिख देंगे, आपने यह मिस्टेक नहीं कर नहीं है, आपने क्या करना है, यह तर्म काउंट करना है, यह आपका आग्या 20, तो 20 आपका हो जाएगा इसका मेडियन, और आप से लास्ट ने पूछ रहा है कि, are the same, आप लिस्टेक में आपके पास मोड भी 20 आया था, और आपके पास मेडियन भी 20 आया है, इस दोनों की वेल्यू के यह सेम है, आपको समझ माया होगा, बहुत अच्छे तरीक से आपके समझ में आ गया होगा, आप चलते हैं, नेक्स्ट कॉर्षिन पर, जब इस तरीकी के और बहुत सारी कॉर् देखें, question number two को द्यान से पढ़िए, same उसी तरीके question है, same हमारे में pattern हमने use करना है, जो चीज़ा आपको बता दिया है, और बहुत easily question को करना है, बहुत easily question को करना है, सबसे बहुत देखें, question number two में, यह हमारे पास कुछ data है, कि किसी cricket team के 11 players हैं, उनके दौरा जो बनाएगे runs हैं, वो runs का detail आपके सामने दिया होगा, कि first player ने इतना हमन मनाया, लेकिन इस तरीके से runs का detail आपके सामने दिया होगा, इसने player है, 11 player है, ठीक है, आपसे पूछता है कि runs का mean निकालिये, mode निकालिये, median निकालिये, और यह बताएगे कि तीनों चीज़, तीनों जो value आरी है, इस तीनों निकालिये, बताना है, और इसी जाएग, तो सबसे पहले देखे, मैं आपको सबसे पहले बताया, पहला इसका है, अगर आपके question में लिखा है, कि आपको mode और median, अगर यह word लिखा होगा है, तो मेरी आपसे request है, और करने का तरीका भी है, यह question है, कि आप सबसे प निकाने के लिए बताता है, तो में निकाने में मेरे हसाब से आपको कोई problem नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपको में निकाना बहुत अच्छे से हम बता चुके है, आपको इस सारे numbers को add करना है, को इस तरीके से सारे इस नमबर है, हमने सब लिख दिये, और हमने इसको add किया, तो यह आगे 429 अपॉन 11 11 से आप इससे डिवाइट करेंगे तो यह हो जाएगा थर्टी नाइन हमारे पास आगे आए इसकी मीन की वेकर ठीक है यह हमारे पास मीन निकल के आज़ा है यह आपको प्रीबिएस जो वीडियो है 3.1 जो हमने करा था महां पर मीन के बारे में बहु यह बहुत होता है कि आप यहां चैक कर लीजिये कि ऐसा नंबर चैक कर लीजे जो सबसे ज़्यादा वारे भी वाइट हुआ है तो अगर मैं चैक करो हूँ यहां पर देखिए कौशा नंबर इसका निकल की है 15 पूले कांस आ है तो निकल पना तो बहुत वहत हीजी होता है कि आपको जरूरी नहीं कि अब जरूरी नहीं है मेडियन के लिए मस्त है अब मोड के लिए इसलिए माँ आपसे कह रहा हूं कि जो नंबर रिपीट हो रहे होंगे आप इसलिए पकड़ मा जाएंगे आप यहां से आपको चेक परने में थोड़ा सा टॉफ हो जाएगा अगर आपको नंबर बहुत जाएगा कि कौन सा नंबर ऐसा जो बार बार इंपित हो रहे है इसलिए आप इसको अश्यादी में मोड के लिए लिए तो जादा वैटर हो रहा है 境 कि मिडियन काम करकूं करें सबसे पहला था कि नंबर जो डिटा है उनकी नंबर कीकिन फैसिंदे लोगों की इतना आप है जान्ट प्लीए तो आपको यह कोश्छ नम्बर ऐस कीम लेके क।ो अब जब दे होगी तो एकीग है फोटर आपके पास 11 आपकी पास क्या है और नमबर इससे पहले वाले कोईस्चन में ही मैंने आपको बताया था कि अधर न की बाइब होगी तो आपने क्या करना है मोड निकांदे के लिए एन प्लस वन इसमें 1 एड करना है इसको डिवाइड बैट नहीं है यहां पे आपको सिक्स्ट वाला तर्म के लिए आपको देखना पड़ेगा जहां पर आपने जहांपर आपने च्छेंड बिखा होगा है आपके पास यह है तो इसमें 6 तवाले तर्म वो ढूड़िये ज़रा तो जाएगा 1,2,3,4,5,6 6 तवाले तर्म हमारी पास क्या आगया 50 15 हमारी पास आगया असका मेडियन मेंस क्या है अब यह क्वेश्चन आप सब्सक्राइब है कि are the three same आप रखेंगे no these three are not same क्यों मोड और मीडियन तो सेम है बड़ आपको मीन की वैल्यू आ रही है वह थर्टी नहीं आ रही है तो यहां को easy हम कैसे हैं कि तीनों जो हमारी वैल्यू आ रही है तो same नहीं है I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होंगी चीजे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कहीं पर कोई confusion हो रहा है तो आप यह काम करिए जो comment section है उस comment section का use कर लिए वहां पर अपनी जो भी problem आपको यहां पर समझ में आ रही है topic से रहे लेकर उसे लिखिए हम फूरी कोसिस करेंगे कि आपका जो भी confusion होगा उसे दूर करनेगे तो आप चलते हैं next question पर question number third question discuss करते हैं question number third question number third में आपके सामने क्या जिया हुआ फिर वही आपके सामने एक data दिया हुआ है same जैसा बितल सारे questions आपको मिलते आ रहा है और आपसे यहां पर फिर वही चीज mode और immediate calculate करने के लिए बोला जा रहा है और यहां पर आपसे एक question और इसमें part पूछा गया है कि is there more than one mode क्या इसके जो mode है वह एक से ज्यादा है आपको दिखाना है आपके पास पहला trick क्या होगा आपने क्या करना है आपने ascending order में लगाना है first step आपका ascending order में मैंने आपके सामने यह arrange करके रिख्या होगा अब mode check करते हैं जब mode check में मैं पहुंचा तो मुझे यह चेक करना है कि कौन सा number सबसे ज्यादा रिपीट हो रहा है मेरे पास एक number तो यहां पर यह value आ दिखो 38, 38, 38, 38 दिखो 3 times तो 38 हमारे पास repeat हो रहा है ठीक है सेंडिंग order में लगाया और उसके बार देखा कि हमारे पास 38 3 times repeat हो रहा है और 43 भी 3 times repeat हो रहा है इसका मतलब सीदा यह हो गया कि इसकी mode की जो value होंगी वो दो value होंगी एक तो 38 होगा और एक 40 ही होगा तो second वाले part का answer हमें मिल गया कि is there more than one mode yes हम रहेंगे yes कि कितने mode होंगे तो mode होगे इस डेटा है अब मीडियन कल्कुलेट करना है तो मीडियन कल्कुलेट करने के लिए यह हमारे सामने पता है कि 15 students हैं उनके weight का data आपके सामने दिया हुआ है kg में 15 students के जो आपके पास weight का data है वह आपको गिवन है आप तो number of students कितना हो जाएगा 15 और नंबर है और नंबर के लिए मैंने आपको परिका बताया है क्या करेंगे वन एन प्लस वन अपान टू यह जाएगा 15 प्लस अपान टू यह जाएगा आपके पास 16 16 में 2 का डिवाइट करेंगे तो वही आगया 8 वाला observation अपने करने करना है यह जाएगा तो इसका इसली हमारे पास मीडियन की आजाएगा इस वाले तरीक को आप अगर अपनाते हैं आपका question जो बहुत इजी इस फॉल हो जाता है ठीक है आपके समझ में आ गया होगा अगर समझ में आ रहा है तो सांसात में वीडियो को लाइक भी करते देजिए और आपको इसको शेर भी करते देजिए ठीक है आप चलते हैं next question question number 4 पे question number 4 में भी आपके सामने डेटा गिवन है और आपको इस डेटा का मोड और मीडियन कल्कुलेट करना है तो पहला step जैसा अभी तरह सारे question में करते आए हैं कि हमें सबसे पहले जो भी data गिवन है इस data को आपको क्या लगाना है ascending order में आपके सामने ये data सारा जो आपको दिया अब होतकर है कि कॉंब कर लीजिये को मोड में चेक कर लीजिया यां अ आपको median calculate करना है तो median calculate करने के लिए कितने observation है पहले बांट कर लीजिए जो एन की value हम बोल लेते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो एन की value मेरे पास 9 आ रही है तो odd value है odd value मेरे क्या करते है एन प्लस 1 है सम अपॉन 2 जो यगा आपका 9 प्लस 1 अपॉन 2 है तो फिट वाला observation चेक करना है कौन साला चेक करना है फिट वाला observation आपके सामने कौन सा है तहां पाएंगे चेक करने के लिए ascending order पाएंगे और ascending order से देखेंगे फिट वाला तंब कौन सा है तो आप चलते हैं next question question number 5 पर तो इस्टेंस discuss करते हैं इस exercise का last question question number 5 question number 5 आपकी understanding पर जितना आवे तक आप में समझा है और जो definition मैंने आपके सामने लिखे दी उस पर बेर इस जबाएंगे और बहुत अच्छे से बहुत असानी से आप इसका answer देंगे अगर आपके दिमाग में सारी बाते होंगी जो मैंने आपको समझाई लिए पहला question आपको data मैं आपको बताना कि आपको data given है उस data का जो mode हम लिखा लेंगे वो उस data में से ही कोई number समारा होगा जैसे suppose मैंने लिखा ascending water में कोई number लिखा है 2 2 2 4 7 6 यह लिखा सबोस कोई number लिखा है यह data मेरे सामने है तो यह data में आप देखिए यह आप से कह रहा है कि इनका जो mode होगा उसको निकाल लिए mode में easily जो मैंने आपको समझाया के हिसाप से mode की वेजी 2 आनी चाहिए क्या यह जो 2 है यह data के अंदर है क्या इस data से यह 2 आया है यस आप कभी भी mode को calculate करिए तो mode आपका हमेशा जो data आपको given है उसमें से ही एक number होगा यह आपका जो statement है वो हो जाएगा इस एक्जेंबल से आप इस चीज़ को बहुत समझ लिए हुए और जो हमने previous अभी जो question किया हुए उनको आप देखिए हर question को घ्यांच देखिए तो आपको पता चलेगा कि यहां पर जो mode आता है तो उसी data में से निकारते हैं तो उसी number को हम ढोड़ते हैं जो सबसे ज़्यादा बार repeat हुआ है तो इस पार बागते हैं तो मीन के लिए पी चीज पोच रहा है तो क्या मीन के लिए होता है चेकर देखिए में एक एक जेंबल इतना है फॉर फाइव शिक्स एंड सेवन यह फोर नंबर मेरे पास हैं तो मुझे इसका मीन कल्कुट करने का तरीका मैं आपको बताया था इसके एड करूंगा तिक हो जाएगा 9, 9 और 6 में हो जाएगा 15, 15 प्लस 7 हो जाएगा मेरे पास 22 अपॉन 4 जिसकी वैल्यू आप निकालेंगे तो 5.5 आज़ेगा हम मुझे एक बात बताईए कि जो मीन की वैल्यू आ रही है क्या वो इस गिवन डेटा के अंदर है नहीं है आपका आंसर क्या होगा नहीं है इसका मतलब सीरा से बात हो गया कि यह हो जाएगा स्टेट्मेंट फार्ट कि जो मीन की वैल्यू आएगी वो मीन की वैल्यू उस जुबन डेटर से ही कोई होगी यह क्या हो गया स्टेटमेंट मारे पार सब्सक्राइब आते हैं थर्ड पर हमने मीडियन पूछा कि तो मीडियन की कंडिशन में ऐसा होता है यह में की डेफिनिशन देख है मैं अब क्या कहा था है लिए लिस अगरु सब्सक्राइब यहार प्लस थ्री प्लस एट फ्लस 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 और कितने हमारे पास है 1,2,3,4,5,6,4,8 इनको आइट करेंगे तो या जाएगा आपकी पास 64 अपान 8 या रिवेल्यू 8 हो जाएगा आपका आपका अनसर तो इस तरीके से हमने कर्षिन नबर 5 भी कंप्लीट कर लिया है चैनल पर जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हर नए वीडियो का नोटिपिकरिशन उन बच्चों कर सबसे पहले पहुँआ सके मिलते हैं नई वीडियो में जिसमां विस्कस करेंगे एक्साइज 3.3 के बारे तक के लिए आप इन सारे प्वेशन का बहुत अच्छे से रिवीजन जरूर कर ले